हाई फ्रेंज टेक्निकल वाल्स जैदी में फिल्ट से आपका बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता होगा फिडियो इस टोपिक पे है तो फ्रेंज बिना टाइम में इसके फिडियो को सुरू करते हैं दोस्तो जानवर इंचनों के साथ हादरों सालों से रहते आ रहे हैं लेकिन किसी भी जानवर के सबब को देखकर हम ये आंदजा लगा सकते हैं कि ये जानवर बिमार है या गुश्चा है या कुछ और बात है लेकिन दोस्तो इन जानवरों में भी इतने सालाग जानवर होते ह कि इनको समझना मुश्किल हो जाते है दोस्तो आज के इस फीडियो में हम आपको ऐसे कही ड्रामे ब्यास जानवार दिखाएंगे जो खुच के किसी मतलब के लिए लाज़ अब एक्टिंग करने के ट्राइ करते है तो सलिय दोस्तो ये वीडियो बहुत ही मज़े दर होने वाली है और इस फीडियो को अंग तक जोरू देखिएगा और दोस्तो हमें ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए एक से दो दिन लगते है और दोस्तो आपको इस फीडियो को लाइक करने में एक मिनित भी नहीं लगेगा तो दोस्तो फीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जोरूल करे जानवर अपने अलग अलग वज़ा के लिए और अपने काम निकलवाने के लिए ऐसा एक्टिंग करते हैं जो आपको कभी भी वेबुकूप बना सकते हैं और दोस्तो इस जानवर को देखकर आप भी ठोका खा जाएंगे खोरा एक ऐसा जानवर है जो कही लोग पसंद करते हैं खोरा बहुत तेज और मज़े हुए होते हैं लेकिन इस खोरे को देखकर ऐसा नहीं लगता इस खोरे पर कोई भी जब सबर होते हैं तब ये खोरा नीचे गिर कर मरने की एक्टिंग करते हैं और उसके बाद वो काफी देर उधरी परा रहता है फिर देखता है कोई इंचान उसके आज़ पास तो नहीं है और फिर वो उधरी खरा हो जाते हैं लेकिन ये खोरा किसी को भी शबर होने नहीं देते लेकिन इसके मालिक इससे बहुत प्यार करते हैं भले ही ये खोरा किसी को भी शबर होने ना देते हो नमबर तू दोस्तो ऐसे ही सिर्फ बरे जानवर ही नहीं बलकि सोते जानवर भी काफी आगे है जैसे कि ये दाग जो रोज पे सल रहे होते हैं लेकिन जैसे ही कोई जानवार या कुछता इसके पास या इसे पकरने की कोशिश करते हैं तब वो गिर कर मारने की एक्टिंग करते हैं और कुछ समय ऐसे परे रहते हैं और जब मालूम होता है कि उसके आसपास कोई नहीं है तब यह दाग उठ जाते है और उधर से फाग निकलते है नमबर थ्री दोस्तों कुट्टा और विली कितना मासुम होता है इन्हें अपने मालिक के साथ खुमना खेलना काफी पसंद होता है पर वो जब विमर होते है तब इनके काफी थ्यान रखना पड़ता है क्योंकि यह बेजबन जानवर नहीं कुछ बोल सकते है नहीं अपने तकलिफ बता सकते है इसे ही एक मालिक के कुच्टे को काफी दिनों से खासी हो रही थी और उसके मालिक ने काफी चरे दक्तरों को दिखाया और फिर भी इस कुच्टे की खासी ठीक नहीं हो रही थी और फिर एक दिन दोक्तों में बताया कि इसके सारे रिपोर्ट नॉर्मेल है और ये कुच्टा पूरी तरह से खासी की एक्टिंग कर रहे है क्योंकि जब भी इस कुच्टे को बाहर खुमने ले जाते थे तब वो विल्कुल ठीग हो जाते थे और खासी भी गायब हो जाती थी और जब उसके मालिक घर में आके बेच जाते थे तब वो कुच्टा खासना शुरू कर देते थे और फिर ये देखकर कुच्टे के मालिक को समझ आ गए कि ये पूरी तरह से प्लैनिंग हैसी थी जो कभी भी कोई भी नहीं सोच सकते नमबर फोर दोस्तो दांदर में भी इतना समझ आ गए है कि इनको कब और किस तरह से क्या ड्रामा करके वो अपना काम निकल सकते है और इसी तरह ज्रामा करके वो आपना काम निकल लेते हैं दोस्तो ये कुट्टा थाइलेंड के हैं और इस कुट्टे को बहुत बाद देखे गए हैं जो लंगरा होने की एक्टिंग करके लोगों का थ्यान अपने तरफ खिश लेता था और लोग इसे बेचारा कुट्टा समस्कार खाना दे देते हैं और फिर एक दिन इस कुट्टे को एनिमेल रेस्क्व तीम मेंबर ने देखा तो इस कुट्टे पर बहुत तरस आया जब लोगों ने बताया कि ये कुट्टा इधेरी रहता है और इसी तरह से एक्टिंग करते है और फिर भी इस रेस्क्व मेंबर ने इस कुट्टे को दॉक्तर के पस ले गए और दॉक्तर ने कहा कि इसका पेर बिल्कुल ठीक है और ये सिर्फ एक्टिंग है और दोस्तो आज भी ये कुछता इसी तरह से एक्टिंग करके कही लोगों को वेबू को बनता है लेकिन सजबत तो ये है ये जानवर ये एक्टिंग अपने पेट के लिए करते है जो कि कुछ गलत नहीं है नमबर फाइव ये कुछता भी एक्टिंग का बाप है जो कभी कबार कुट्टे को खाना ना पसंद होने की बज़ा से वो माना कर देते है या फिर बिमार होने की इनातक करते है और इस कुट्टे ने भी कुछ S.I.E. करने की कोशिश कर रहे है जब उसका मालेक उसके नाखुन करने की कोशिश करते है तब वो उस दर के मारे बेऊस होने की एक्टिंग करते है जिससे की उसका मालेक नाकुन कतने से रुप जाए तो दोस्तो ऐसे द्रामेबस दानवरों को देखकर आप क्या सोचते है कॉमेंट करके जोरूर बताए और दोस्तो वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले